हर तकलीफ से इंसान का दिल दुखता बहुत है, और हर तकलीफ से इंसान का दिल दुखता बहुत है, पर तकलीफ से इंसान सीखता भी बहुत कुछ है। नमस्कार दोस्तों, उन्नति कंपटीशन क्लासेस के छोटी सी फैमिली में मैं आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा भाग 45 question bank this book. Book है आपके सामने ये स्पीडी रेलवे जीके की, जिसका नाम है वॉल्यूम 1। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले आज का अपना ये वीडियो। बट वीडियो शुरू करने से पहले अधिकांश बच्चों को शायद ना पता हो कि हमारे चैनल पे एक टाइम टेबल शुरू हो चुका है अपकमिंग वीडियो का। तो आप देख चुके हैं 6 AM speedy railway की वीडियो अपलोड होगी सुबह सुबह, वॉल्यूम 1, जो अभी हम जिस बुक के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और इस बुक का पैकअप होने वाला है 25 या 22 तारीख तक कम से कम इस बुक को मैं कंप्लीट करवा दूंगा। फिर होगा आपका 11 AM daily चल रहा है ये वीडियो स्पीडी बायोलॉजी का वॉल्यूम 2, और 3 PM आएगा आपका लूसेंट जीके ऑब्जेक्टिव वीडियो जो बुक है उसके बारे में डिस्कस करेंगे हम लोग। और फोर्थ वीडियो आपके जो आएंगे 3 वीडियो पर डे के, जिसमें आपके होगी करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चंस या फिर जो भी आपका एग्जाम चलने वाला हो, जैसे आपका दिल्ली पुलिस का, यूपीएसआई का या फिर किसी अदर स्टेट का, तो छोटे मोटे वीडियो भी बनते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और इस टाइम टेबल पे प्लीज़ आप लोग भी फॉलो करिएगा कि किस टाइम पे कौन सा वीडियो आपके लिए यूज़फुल है, उसको वॉच करिएगा। और इससे पहले एक बात बस केवल और, अगर आपका बेस काफ़ी स्ट्रांग है, जीएस से आपको बहुत तगड़ी नफरत है, या फिर आपका आंकड़ा जो है वो 36 का है, ना तो एक आंख आपको जीएस भाती है ना ही जीएस आपको पसंद करती है, अगर ऐसा कुछ है तो प्लीज़ बेस को स्ट्रांग करिए। लूसेंट नीली वाली छोटी वाली बुक में से उसको पढ़िए, उसके वीडियो कंप्लीट हो चुके हैं इस चैनल पर, उन सभी वीडियो को आप वॉच कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो, पेज नंबर 161 पार्ट 45। देखिए, नाभिकीय विखंडन में जो प्रयुक्त होता है वो क्या होता है, आपसे एग्जाम में ये पूछता है कई बार क्वेश्चंस। तो इस पेज में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो सब मैंने पहले से हाईलाइट करवा रखे हैं। तो इसका राइट आंसर है न्यूट्रॉन। देखिए, इसी के साथ मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा कि जो न्यूट्रॉन था उसकी खोज किसने करी थी, तो इसकी खोज करी थी आपके चैडविक ने। अगर बात करी जाए कैथोड रेस की तो उसकी खोज करी थी जे जे थॉम्सन ने। अगर बात करी जाए प्रोटॉन की तो प्रोटॉन की खोज करी थी किसने, पता है आपको? पता होगा क्योंकि पिछले वीडियो में मैं ये चीज़ आपको बता चुका हूँ, अगेन आपका रिवीजन करवा रहा हूँ इसी के माध्यम से। उसका नाम है गोल्डस्टीन। अभी देखिए, नाभिकीय विखंडन के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो क्या था कि यह एक यंत्र टाइप का होता है, उस नाभिकीय विखंडन पर ही एक जो नाभिकीय रिएक्टर होता है वो यंत्र काम करता है, जो क्या करता है, विद्युत का उत्पादन करता है। और इसमें ईंधन के रूप में क्या प्रयोग होता है पता है आपको? ग्रेफाइट और भारी जल की छड़ें होती हैं, इसमें लगाई जाती हैं। तो ये चीज़ें बाद में कभी डिस्कस करते हैं। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर कि द्रव के रूप में पाया जाने वाला एकमात्र अधातु कौन सा है। ठीक है, आपको याद करना है अधातु कौन सा है, तो वो है आपका ब्रोमीन। और अगला जो पॉइंट है वो है कि तत्व का सबसे छोटा कण या फिर भाग क्या होता है, वो होता है आपका परमाणु। परमाणु के तीन मौलिक कण होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। देखिए प्रोटॉन की खोज किसने करी थी? गोल्डस्टीन। इलेक्ट्रॉन सब आगे नीचे जो मैंने आपको बताया था, वही ये चीज़ रिपीट हो गई है। चलिए आगे बात करते हैं। विद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है एनोड पर, और एक तत्व के परमाणु में प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन की संख्या कहलाती है परमाणु संख्या। ऐसे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान परंतु द्रव्यमान अलग अलग होते हैं कहलाता है क्या? समस्थानिक। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं आपसे कि आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों तथा आवर्तों की कुल संख्या कितनी होती है? 18 और 7। अगला पॉइंट है आपके सामने कि खनिजों एवं अयस्कों से धातु प्राप्त करने की विधि को कहते हैं क्या? धातु क्रम। बर्तनों में कलई के लिए उपयोग होता है अमोनियम क्लोराइड, और भविष्य का ईंधन कहा जाता है आपका हाइड्रोजन को। उसके बाद डिस्कस करते हैं हम लोग, मार्स गैस कहलाता है आपका मीथेन, नोबल गैस हीलियम, सर्वाधिक हल्की गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन। हल्की धातु कौन सी होती है? लिथियम। बात करें भारी की तो वो होती है आपकी ऑस्मियम, और कठोर धातु होती है प्लेटिनम, कठोर पदार्थ होता है हीरा, और सर्वाधिक प्रत्यास्थ धातु होती है आपकी स्टील। अश्रु गैस क्या होती है? अश्रु गैस होती है आपके क्लोरो एसीटोफिनोन, और हंसाने वाली गैस का नाम क्या होता है? Nitrous oxide. भारी जल का अणुभार कितना होता है? तो वो होता है आपका 20। लोहे के किस रूप में कार्बन की मात्रा न्यूनतम होती है? तो लोहे की ऐसी कौन सी वैरायटी होती है जिसमें कार्बन की मात्रा बहुत कम होती है? वो होता है आपका पिटवा लोहा। विद्युत या गर्मी का सबसे अच्छा सुचालक कौन होता है? तो वो होते हैं आपके चांदी। ठीक है, जैसे कि आपके घर में जो वायरिंग वगैरह होती है ना, अगर आप चांदी की वायरिंग घर में करवा दो अपनी, तो आपका बिजली का बिल कम आएगा <laughs> और विद्युत की जो स्पीड होगी वो काफ़ी फास्ट रहेगी। शुद्धतम सोना होता है 24 कैरेट का, और लोहा, निकिल एवं क्रोमियम मिश्र धातु से क्या होता है? स्टेनलेस स्टील का निर्माण होता है। कांसा मिश्रित धातु होती है किसकी? तांबे व टीन की, और लोहे को इस्पात में बदलने के लिए मिलाया जाता है निकिल धातु। कैल्शियम, पोटेशियम एवं कैडमियम का अयस्क है डोलामाइट, नाइटर तथा ग्रीनोकाइट। बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड। उसके बाद हम बात करते हैं आपसे रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में प्रयोग होता है कैडमियम या बोरोन की छड़ का। सोडा वाटर विलयन है गैस द्रव का और अनुप्रस्थ तरंग का एग्जाम्पल है प्रकाश तरंग। अनुदैर्ध्य तरंग का एग्जाम्पल है ध्वनि तरंग और ध्वनि तरंग गमन करती है लंबवत। मनुष्य नहीं सुन सकता पराश्रव्य तरंगों को और अंडे का आवरण बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। डिहाइड्रेशन से प्राय कमी होती है सोडियम क्लोराइड की। और रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है? तो उसका नाम है अमोनिया गैस का। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। गोबर गैस से प्राप्त होने वाली गैस मीथेन और बायोगैस का महत्वपूर्ण घटक क्या होता है? वो होता है आपका मीथेन। बढ़ते हैं अगले पेज, पेज नंबर 162 की ओर। द्रवित पेट्रोलियम गैस जिसको बोलते हैं एलपीजी का प्रमुख संघटक क्या होता है? ब्यूटेन और प्रोपेन है। और एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है 22.4 litre. Bleaching powder calcium hypochlorite है और जीवाश्मों का उम्र ज्ञात किया जाता है रेडियो कार्बन डेटिंग विधि द्वारा। पुरानी चट्टानों की आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेटिंग विधि के द्वारा। और खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है बेंजोइक अम्ल का। जल में विलय विटामिन है बी और सी और वसा में घुलनशील विटामिन है ए, डी, ई और के। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो वो है आपका मस्तिष्क। और सुक्रोज में होता है ग्लूकोज एवं फ्रैक्टोज। वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं किस रीजन से? तो वो होती हैं आपकी पृष्ठ तनाव के कारण। अशुद्धियों से द्रव का क्वथनांक क्या होता है? हमेशा बढ़ता है। और क्वाशियोरकर एवं मरास्मस की बीमारी होती है आपकी प्रोटीन की कमी से। और मनुष्य में बुढ़ापा किस ग्रंथि के कारण लुप्त हो जाने के कारण आता है? तो वो है आपका थाइमस। प्रोटीन बना होता है किससे? तो ये बना होता है आपका एमिनो अम्ल से। ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है देखो बच्चों। उसके बाद हम बात करते हैं आपसे कि प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक पदार्थ है आपका यूरिया। यूरिया का रासायनिक सूत्र क्या है? NH2CONH2। Urea अधिकतम मात्रा में पाया जाता है किसमें? तो वो होता है आपका मूत्र में। और शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है? तो वो बनता है आपका यकृत में। दूध का पाश्चीकृत किया जाता है 62 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर सेल्सियस पर। देखिए पाश्चरीकृत क्या होता है, जो आप मदर डेयरी की थैली वगैरह यूज़ करते हैं, टोकन वाला जो दूध यूज़ करते हैं, वो होता है आपका पाश्चुरीकृत। तो वो कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर उसको उबाला जाता है, उसको पैक करा जाता है, तो वो है आपका 62 डिग्री सेल्सियस पर। दूध का पीएच मान 6.4 है। दूध की शुद्धता मापी जाती है लैक्टोमीटर से। और पेनिसिलिन क्या है? ये आपका एक एंटीबायोटिक।
एंटीबायोटिक्स नष्ट करते हैं बैक्टीरिया को और एंटीबायोटिक इंसुलिन प्राप्त होती है बैक्टीरिया से। कागज पर पुराने उंगलियों के चिन्हों को किससे विकसित किया जा सकता है? सिल्वर नाइट्रेट घोल से। चीनी शोधन के लिए प्रयुक्त रंजक है आपका बोन ब्लैक और किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन बनाया जाता है? तो वह है आपका वसा, फैट। अल्कोहल का प्रयोग किस तापमापी के लिए किया जाता है? तो -40 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे जो भी टेम्परेचर होता है उसको मापने के लिए थर्मामीटर में क्या मिलाते हैं? अल्कोहल। CO2 gas का प्राकृतिक क्या है? तो वह आपकी अम्लीय है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे कि संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? तो वो होती है 8। और कीटाणुनाशक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो विरंजक चूर्ण का। और प्रतिवर्ती क्रिया का संचालन केंद्र क्या है? मेरुदंड। और सोने को घोला जा सकता है सल्फ्यूरिक तथा नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में। कुनैन क्या है? कुनैन एक्चुअली एक औषधि होती है और ये सिनकोना वृक्ष की छाल से निकाली जाती है। चाय में उत्तेजित पदार्थ होता है आपका थीन, कॉफी में कैफीन, दूध में कैसीन होता है, तंबाकू में विषैला पदार्थ क्या होता है? निकोटीन। टंगस्टन एवं हीरा का गलनांक बिंदु क्या है? 3000 डिग्री सेल्सियस तथा 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक। 1 ग्राम वसा से उत्पन्न ऊर्जा होती है 9.3 कैलोरी। और भूमि पर पाया जाने वाला प्रथम पौधा क्या है? ब्रायोफाइट्स। मरुस्थल में जो पौधे उगते हैं उनको बोलते हैं जीरोफाइट्स। और चट्टानों पर जो पौधे उगते हैं, आपने देखा होगा चट्टानों के पत्थर के बीचों बीच में से पौधे निकलते हैं कभी कभी, तो वो कहलाते हैं, उनकी जो कैटेगरी होती है वो कहलाती है आपकी लिथोफाइट्स। और बात करिए गोबर, जो आप गोबर के जो उपले वगैरह देखते होंगे उसमें जो छोटे मोटे पौधे उगते हैं, कवक उगते हैं, तो उसको बोलते हैं क्रोपोफिल। तो ये चीज़ आप याद रखना, बहुत ही अच्छी टर्म है, ये अच्छे कीवर्ड है जो आपके एग्जाम में काम आएगा आपके। संसार के सबसे लंबे पौधे संबंधित होते हैं जिम्नोस्पर्म से। और वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? तो वह है आपका क्रिप्टॉन। और वैसे जो गैस होती है वो होती है नाइट्रोजन। कितना परसेंट बिल्कुल नहीं बताऊंगा आपको, पिछले वीडियो में बता चुका हूँ मैं। ओके, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो तत्व होता है वो होता है आपका हाइड्रोजन। और वायुमंडल दाब का मापक होता है आपका बैरोमीटर से मापा जाता है वायुमंडलीय दाब। Page number 163। वायुदाब मापी में पारे के स्तंभ का धीरे धीरे गिरना किस बात को इंडिकेट करता है? तो इसमें करता है आपका वर्षा की संभावना होती है। अगर अचानक से गिरने लगे तो तेज आंधी तूफान आने वाला है। देखिए यहाँ पे क्या है, बैरोमीटर में पारे का स्तंभ धीरे धीरे चढ़ना, अगर गिरेगा तो वर्षा की संभावना होगी, अगर ऊपर चढ़ेगा तो क्या होगा, मौसम साफ सुथरा है। और पानी से भरे गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, टुकड़े के पूरा पिघल जाने पर पानी का जो लेवल रहेगा वो बढ़ेगा या घटेगा? तो वो होगा आपका अपरिवर्तित।
उसके बाद हम बात करते हैं प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, रीज़न क्या होता है? पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है, इसलिए क्या होता है प्रेशर कुकर में खाना बहुत जल्दी पक जाता है। घड़ी की भरी हुई चाबी में संचित जो ऊर्जा होती है वो कौन सी होती है? वो होती है आपकी स्थितिज ऊर्जा। जी का मान कम होता है कहाँ पर? विषुवत रेखा पर। और पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान होता है आपका 0। और गड्ढे से भरे पानी पर मिट्टी का तेल छिड़कने पर मच्छर मर जाते हैं, क्यों? ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, उनको सांस लेने में तकलीफ होती है और वो अपने आप चंद सेकंडों में मर जाते हैं। पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। और सूर्य के लिए पलायन वेग का मान होगा 42 किलोमीटर पर सेकंड और चंद्रमा पर पलायन वेग होगा 2.37 किलोमीटर पर सेकंड। तो पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा तीनों को ही आपने याद करना है। अगर आपको नहीं पता था तो प्लीज़ इसको कहीं पर लिख लेना नोट्स में अपने। तड़ित चालक बना होता है तांबे का और प्राथमिक सेल होती है शुष्क सेल। शुष्क सेल में संग्रहित ऊर्जा होती है रासायनिक और शुष्क सेल का कैथोड बना होता है आपका जस्ते का। अब देखिए लेड मतलब सीसा, संचायक बैटरी में प्रयुक्त अम्ल है सल्फ्यूरिक अम्ल। अस्थायी चुंबक बनाया जाता है नर्म लोहे का और स्थायी चुंबक बनाया जाता है इस्पात से। अब देखिए चुंबकत्व खत्म होता है पीटने या गर्म करने से। चुंबकीय क्षेत्र का तीव्रता का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? टेस्ला या न्यूटन। विषुवत रेखा पर नति कोण का मान होता है 0 डिग्री। उसके बाद हम बात करते हैं विद्युत मोटर बदलता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। ताप का ऐसा मात्रा क्या होता है? केल्विन। और ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है केवल एसी परिपथ में। और ये करता क्या है? देखिए ट्रांसफार्मर क्या करता है कि हाई एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में और निम्न एसी को हाई एसी वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो आप ये देख रहे होंगे सामने, आप चाहें तो इसको हाईलाइट कर सकते हैं, अदरवाइज केवल पढ़ लीजिए, आपको याद रहेगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। अगला पॉइंट है आपका रेक्टिफायर का प्रयोग क्या होता है? एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए। टेलीफोन लाइन में प्रवाहित जो ऊर्जा होती है वो किस प्रकार की एनर्जी होती है? तो वो होती है आपकी विद्युत ऊर्जा। नाभिकीय रिएक्टर में जो नाभिकीय रिएक्टर होता है उसमें ईंधन के रूप में क्या प्रयोग होता है? तो ये होता है आपका यूरेनियम। अगला पॉइंट है आपके सामने, कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन B12 में और कैंसर का अध्ययन कहलाता है आपका ऑन्कोलॉजी। और कीमोथेरेपी का इस्तेमाल होता है कैंसर के इलाज में। देखिए कीमोथेरेपी क्या होती है? एक रेज होती है और काफ़ी डेंजरस रेज होती है। और अगर किसी की उम्र अगर 50 से ऊपर है तो कीमोथेरेपी के थ्रू जो कैंसर का इलाज हो सकता है, डॉक्टर खुद मना करते हैं कि कीमोथेरेपी अगर बॉडी में जान होती है तभी वो कीमोथेरेपी होती है, अदरवाइज नहीं होती है। ओके, देखिए अगर आप भी परिवार में रहते हैं या फिर सामाजिक अगर आप पर्सन है तो आपको पता होगा कि उसकी दादी को कैंसर हो गया, उम्र 60 साल से ऊपर थी और कीमोथेरेपी के लिए जब उसने करवाई तो उनकी डेथ हो गई। एक्चुअली कीमोथेरेपी जो रेज होती है उसको झेलने के लिए बॉडी में अच्छी खासी जान होनी चाहिए।
मतलब बॉडी में अच्छी खासी पावर होनी चाहिए, दूध घी गाँव का खाया होना चाहिए। दिल्ली ऐसी चीज़ों में मिलावट को अगर उसने खा रखा है तो कीमोथेरेपी मतलब करवाना इतना ईजी इंसान के लिए नहीं होता है। फाइनली कहने का मतलब ये है डेंजरस रेज होती है और जब पड़ती है शरीर पर तो चकनाचूर कर देती है शरीर को कहीं ना कहीं। जैसे गामा किरणें होती है ना, तो गामा किरणें की छोटी बहन मान लो उसको, कीमोथेरेपी रेज, राइट। आगे बात करते हैं, देखिए कैंसर की प्रसिद्ध दवा होती है, इसका नाम है टैक्सोल, और किस वृक्ष से प्राप्त होती है, तो ये वृक्ष का नाम है आपका यू. अगला पॉइंट है एथलीट फुट रोग होता है आपका फंगस से, और HIV की जांच के लिए कौन सा टेस्ट होता है, तो वो होता है आपका एलिसा टेस्ट। HIV द्वारा होने वाला रोग आपका कहलाता है एड्स। लड्डू क्वेश्चन था, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था यार एड्स जो उसने बताया अभी। आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है आपका हाइड्रोमीटर से, और उदासीन विलयन का पीएच मान होता है आपका 7 और क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है 7 से अधिक। शुद्ध जल का पीएच वैल्यू होती है 7% और अम्लों का स्वाद कैसा होता है, तो ये होता है आपका खट्टा। प्रयोगशाला में उपयोग में लाया जाने वाला लिटमस पत्र प्राप्त किया जाता है आपका लाइकेन से। एंड कार्बन के दो अपरूप कौन से हैं, हीरा और ग्रेफाइट। पेंसिल में सीसा बना होता है किसका, ग्रेफाइट का। और भूपर्पटी पे सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तो यह है आपका ऑक्सीजन। उसके बाद बात करते हैं पेज नंबर 164 की ओर बढ़ते हैं हम लोग और इसमें देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। DDT का फुल फॉर्म क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है, मतलब इसका पूरा नाम है dichloro diphenyl trichloroethane. RDX का फुल फॉर्म क्या है, रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोजिव। देखिए विदेश की जो भी बिल्डिंग बनती है उसके साथ में बनने के साथ में ही उसकी एक्सपायरी डेट डिसाइड होती है, और उस विदेशों में उस बिल्डिंग को जो तहस नहस करा जाता है वो करा जाता है RDX के द्वारा। बिल्डिंग के चारों तरफ एक RDX बिछा करके उस बिल्डिंग को डिस्ट्रॉय करते हैं। लेकिन इंडिया में कुछ अलग है, जब तक भूकंप के थ्रू कोई बिल्डिंग ना गिरे तब तक बिल्डिंग चलती रहती है। आप देखते होंगे दिल्ली जैसी जगहों पर चांदनी, बल्ली मरान, खाड़ी बावड़ी, ये सब जगह पर काफ़ी ऐसी बिल्डिंग है जो काफ़ी पुरानी हो चुकी हैं, जिसको तहस नहस कर देना चाहिए, जिसकी इमारत में क्रैक आ चुका है बहुत भयंकर। तो <laughs> चलिए आगे बात करते हैं। फिलहाल क्या इंडिया क्या विदेश, ये सब बात की बातें हैं और ये टॉपिक ऐसा है कि कभी ख़त्म ना हो। फिलहाल हमको टॉपिक ख़त्म करना है आज का अपना ये वीडियो। टेप रिकॉर्डर की जो टेप होती है, पतली सी जो आप टेप देखते हैं उसमें जो एक चूर्ण होता है, एक जो चीज़ में लेयर बनाई जाती है वो बनाई जाती है आपकी पैरामैग्नेटिक चूर्ण से। पीतल मिश्र धातु है तांबे और जस्ते की, और सोना का लैटिन नाम क्या है, तो ये आपका ऑरम। चांदी का लैटिन नाम क्या है, अर्जेंटम। और उसके बाद में हम बात करते हैं धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है, सोडियम कार्बोनेट। पेट्रोलियम की गुणवत्ता प्रदर्शित की जाती है ऑक्टा नंबर से, और पेट्रोल मिश्रण है हाइड्रोकार्बन का। 1 जूल बराबर होता है 10⁷ अर्ग के, 1 न्यूटन बराबर होता है 10⁵ डाइन के। और दही से दूध, सॉरी दूध से दही बनने में सहायक जो बैक्टीरिया होता है उसका नाम होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया।
जो आप लोग ब्रेड का इस्तेमाल करते हैं, डबल रोटी जो आप खाते हैं ना, काफ़ी सॉफ्ट लगती है आपको, तो वो सॉफ्ट क्यों होती है? तो वो सॉफ्ट होती है आपकी यीस्ट के द्वारा। अगला है कि बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए यीस्ट का प्रयोग क्यों होता है? देखिए, ब्रेड को मुलायम और लचीला बनाने के लिए। हृदय का पहला प्रतिस्थापन किया गया था डॉक्टर क्रिश्चियन बेनार्ड के द्वारा। प्रतिस्थापन आपको पता है ना कि एक शरीर से दिल निकाल करके दूसरे शरीर पर लगाना, तो उसको बोलते हैं प्रतिस्थापन। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक माना जाता है जोसेफ लिस्टर को। और मछली के लीवर में भरपूर कौन सा विटामिन होता है? तो वो होता है आपका विटामिन डी। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं स्तनी में। और पक्षियों का अध्ययन कहलाता है आपका ऑर्निथोलॉजी। सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान का केंद्र स्थित है कहाँ पर? हैदराबाद में। और घी और दूध का जो रंग होता है येलो, वो किस रीजन से होता है? वो होता है कैरोटीन के कारण। घी में वसा की मात्रा होती है 99%। दूध में वसा मापने का जो यंत्र होता है वो कहलाता है आपका ब्यूटायरोमीटर। पुरुषों की नसबंदी को कहते हैं बेस्केटोमी और स्त्रियों की नसबंदी को कहते हैं ट्रूबैक्टोमी। दूरबीन के आविष्कारक गैलीलियो। और सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापी एक ही मान प्रदर्शित करता है, मतलब सेल्सियस फ़ारेनहाइट के इक्वल कब होता है? -40 डिग्री टेम्परेचर पर। हॉर्न सिल्वर अयस्क है चांदी का। और उसके बाद हम बात करते हैं आगे कि कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है एथिल एसीटेट का। कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया द्वारा उत्पन्न गैस कौन सी होती है? तो ये होती है आपकी एसिटिलीन। और चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? Calcium carbonate. Penicillin antibiotic प्राप्त करते हैं फफूंदी से। स्वर्ण सफ़ेद मतलब वाइट गोल्ड किसको कहते हैं? प्लेटिनम को। जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? CaSO4 2H2O। प्राकृतिक रबड़ बहुलक है आइसोप्रीन का। और ल्यूमेन इकाई है ज्योति फ्लक्स की। कैंडिला मात्रक है ज्योति तीव्रता का। पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है ओजोन परत। एक्सरे के खोज करता है आपके WC Roentgen. और जो पायरिया जो बीमारी होती है वो संबंध रखती है आपकी दांतों से, मसूड़ों से। एनीमिया रोग होता है लोहे की कमी से। और शक्ति का मात्रक क्या है? Watt, joule per second. Bunsen burner कार्य करता है बर्नौली के सिद्धांत पर। और पानी का बुलबुला चमकता क्यों है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये।
अगला है पेज नंबर 165 कि भारतीय अर्थव्यवस्था है क्या। ये है एक्चुअली विकासशील अर्थव्यवस्था, विकसित होती है जो पूर्ण डेवलप हो चुकी हो। एक होती है विकासशील जो मतलब अभी विकसित हो रही है, तो ये जो हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो है हमारी विकासशील अर्थव्यवस्था। अगला है कि विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कौन सी है, तो वो है आपकी अमेरिका की। ये जो होती है ये है आपकी विकसित, अमेरिका विकसित हो चुका है, विकासशील कैटेगरी में अमेरिका नहीं आता है। अगला है आपका सकल घरेलू उत्पाद की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान क्या है, तो ये है आपका 10वां। उसके बाद हम बात करते हैं कि मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है, तो वो है आपका फ्रांस। और भारत में अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है, तो ये है आपकी मिश्रित। फ्रेंड एक काम करते हैं, देखिए ये जो भारतीय अर्थव्यवस्था जो टॉपिक है ये पिछले काफ़ी सारे नीचे पेज में भी 4-5 पेज कवर करेगा। तो मैं ये जो टॉपिक है भारतीय अर्थव्यवस्था अगर मैं आज के इस वीडियो में कवर कर लेता हूँ तो नेक्स्ट पेज में कुछ मिक्सअप सा हो जाएगा, क्योंकि 46 मैं इस पेज से स्टार्ट करूँगा। तो अब मैं एक काम करता हूँ कि 46 जो पार्ट है इसमें मैं ये वाला पेज कवर करूँगा पहले, ठीक है, जिससे कि आपका एक तरीके वाला फ्लो बन जाएगा, राइट। तो फ्रेंड इस वीडियो को मैं यहीं पे 164 पेज नंबर पे स्टॉप करता हूँ। आगे का वीडियो बहुत जल्द मतलब कि कल लेके आऊँगा आपके सामने। बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप वेट करिए, डेली जो भी अपलोड होता है इस टाइम पर वीडियो, उन सभी वीडियो को वॉच करिए और इस वीडियो को मैक्सिमम प्लीज़ शेयर करिए अपने फ्रेंड तक, और तुरंत इस वीडियो का लाइक बटन अभी दबा दीजिए, क्योंकि देखिए क्या होता है कि जितना आप लाइक करेंगे इस वीडियो को, जितना आप शेयर करेंगे, उतना ही ये वीडियो उस बच्चे तक पहुंच पाएगा। गांव के काफ़ी ऐसे क्षेत्र हैं जहां पे बुक नहीं मिलती है मार्केट में, मार्केट में बुक है तो मार्केट बहुत दूर है, और अमेज़न, फ्लिपकार्ट ऑनलाइन वो तो आप छोड़ ही दो, वहाँ पे सर्विस है ही नहीं। तो वहाँ के बच्चे मुझे कॉल करते हैं कि सर उस बुक का वीडियो कब आएगा, तो इसलिए मैंने ये सब वीडियो बनाने स्टार्ट करे बुक के, कि वो बुक उस बच्चे तक पहुँच पाए। अब काफ़ी सारे खुराफाती क्वेश्चंस ये भी आपके मन में उठते होंगे कि यार कि बंदा एंड्रॉयड यूज़ कर सकता है, क्या वो बुक परचेज़ नहीं कर सकता? आपको पता नहीं होगा, गांव जैसे क्षेत्रों पर रेंट पे मोबाइल मिलते हैं 2-2 घंटे के लिए, जिसमें वो लोग नेट देते हैं मोबाइल में जियो की सिम के थ्रू, और 2 घंटे के पे करके वो वीडियो वॉच करते हैं और पेमेंट करने के बाद अपने नोट्स तैयार करते हैं। अजीब लग रहा होगा आपको, लेकिन ये सच है। मुझे 5-6 अलग अलग बच्चों ने कॉल करी अलग अलग स्टेट से, तब मुझे पता चला कि यार ऐसा भी होता है। तो देखिए बुक परचेज़ करना हर एक की बस की बात नहीं है, बहुत महंगी महंगी बुक होती है और गांव में बेरोजगारी कितनी है शायद आपको अंदाज़ा इस चीज़ का नहीं होगा। तो प्लीज़ यार उन तक ये वीडियो पहुंचाने के लिए इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए। बाकी फैसला आपको कि आपको करना क्या है, मेरा काम आपको बस समझाना था।
मिलता हूँ जल्द एक नए वीडियो के साथ में। और रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, तीनों बुक को अगर आप कैपेबल हैं परचेज़ कर सकते हैं तो तीनों बुक को परचेज़ कर लीजिए। उन सभी तीनों बुक के वीडियो मतलब बायोलॉजी, रेलवे सामान्य विज्ञान, सामान्य ज्ञान और ऑब्जेक्टिव वॉल्यूम 2, इन तीनों बुक को लेके बैठिए, वीडियो वॉच करिए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको तीनों प्लेलिस्ट अलग अलग मिल जाएगी, उसे देखिए, सीखिए, आगे बढ़िए और सिलेक्शन लीजिए। Thanks for watching this video. Bye bye, take care and.